हेलो इंजीनियर्स, आज हम इस सेशन में इस बटरफ्लाई वॉल्व assembly को कम्प्लीटली करने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, ये पूरा assembly है। ये है इसका एक्सप्लोडेड व्यू। पूरे assembly को कम्प्लीटली बनाने से पहले हम लोगों को एक एक पार्ट्स को पहले बना के सेव कर लेना है। ये है हमारा बॉडी, ये है हमारा शाफ्ट, ये हमारा रिटेनर है, ये हमारा आर्म है, ये है प्लेट, ये है नट, ये है स्क्रू। तो चलिए फिर इस assembly को बनाना स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले digital CADD solution YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसमें आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा। और अगर आप फुल प्रीमियम कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो DigitalCADD App को अभी इंस्टॉल कीजिए और सीखना स्टार्ट कीजिए। मैंने पिछले 10 सालों में हजारों स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स को ट्रेनिंग दिया है, इसलिए जो भी कोर्स कंटेंट आपको मिलेगा वो पूरी तरह से इंडस्ट्री ओरिएंटेड है। इस ऐप में जितने भी कोर्सेज हैं या आने वाले कोर्सेज हैं, सारे कोर्स mechanical इंजीनियर्स के लिए जॉब ओरिएंटेड है। तो जल्दी से इंस्टॉल कीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो चलिए मैंने एनएक्स को स्टार्ट कर लिया है। नया फाइल ले लेता हूं, यहाँ पे नंबर वन और बॉडी टाइप कर दूंगा। ओके, अब लोकेशन जो है हमने यहाँ पर ले लिया है पहले से ही, ठीक है, ओके कर देता हूँ। अब यहाँ से मैं sketch में जाता हूँ, टॉप प्लेन को लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर मुझे तीन सर्कल की ज़रूरत है, एक 194 डायमीटर, एक सर्कल लेता हूँ, सेंटर 194 इंटर। दूसरा लेंगे 140 का रेडियस, मतलब 280 का इसका डायमीटर होगा, एंड then आप यहाँ पे क्लिक कर दो। एंड तीसरा जो है 350 का है, आप यहाँ से 350 ले लीजिए, एंटर कीजिए, एंड then यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, and then middle mouse, middle mouse. और ये जो हमारा लास्ट वाला सर्कल था उसको आप कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए, ठीक, ओके। अगला स्टेप है ये साइड वाला बनाना है, तो चलिए फिर प्रोफाइल लेता हूँ, यहाँ से शुरुआत करूँगा इधर तक, आर्क ले लेना है कुछ इस तरह से, एंड then आपको यहाँ पे क्लिक करना है, मिडिल माउस, मिडिल माउस। फिर इसको पकड़ के आप हॉरिजॉन्टल कर लीजिए, इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसके साथ पॉइंट ऑन कर्व कर देते हैं, फिर इसको इसके साथ पॉइंट ऑन कर्व, इसको पकड़ेंगे एक्स एक्सिस के साथ पॉइंट ऑन कर्व, फिर इस सेंटर को सर्कल के साथ पॉइंट ऑन कर्व। ये देख लीजिए। अगला स्टेप है हमारा इसका रेडियस डालना, 50 का है, यहाँ पे आप रेडियस डाल सकते हो, इंटर। डायमीटर इसका 47 है, आप ले सकते हैं 47, Okay, middle mouse, middle mouse, and then what, आप यहाँ से इसको ज़रा सा बाहर ले लीजिए। अगला स्टेप क्या है, मैं इन तीनों को, सॉरी, ये पूरा प्रोफाइल को पैटर्न करूँगा। तो सबसे पहले आप इसको सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर जाइए, ये रहेगा मेरा पैटर्न कर्व, और यहाँ हमें सर्कुलर लेना है, सेंटर ये वाला लेता हूँ। देखिए यहाँ पर छः है, हमें छः नहीं चाहिए, तीन चाहिए, और यहाँ पर वन ट्वेंटी चाहिए, इंटर, ओके कर देता हूँ। फिलहाल तो हमें बस इतना ही करना है। फिनिश करूँगा, एंड बटन को प्रेस करूँगा, या तो आप यहाँ से भी आइसोमेट्रिक को ऑन कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। चलते हैं अब अगला स्टेप एक्सट्रूजन की तरफ। अब एक्सट्रूजन की हाइट आपको यहाँ से मिलेगी, ये आप देख सकते हो टोटल टू टू फाइव लिखा हुआ है। मैं यहाँ से रीजन बाउंड्री कर्व को सिलेक्ट करता हूँ, two two five divided by two कर देता हूँ, two two five divided by two, one second, यहाँ पर हमको two twenty five divided by two करता हूँ, ठीक है। प्रीव्यू करेंगे और इसको हम क्या करने वाले हैं, सिमेट्रिक करने वाले हैं, एंड then apply करते हैं। ये हमारा पहला काम हो चुका है। अगला क्या है, देखिए यहाँ पर थर्टी टू का है, तो आप यहाँ पर ले सकते हो, इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर इसको सेलेक्ट करेंगे, एंड then what, यहाँ पे आपको इधर नीचे से कम करना है, तो आपको क्या करना होगा, इसको कॉपी करना चाहिए। वन सेकेंड, मैं फिर से एक्सट्रूजन करूँगा, सेलेक्ट, सेलेक्ट और सेलेक्ट, ठीक है। इस वैल्यू को हमें कॉपी कर लेना है, यहाँ पर आपको पेस्ट करना है और माइनस में कत-, कितना करना है, थर्टी टू, इंटर कर सकते हैं, ये देख लीजिए। तो यहाँ से हमें सिर्फ थर्टी टू रखना है, बाकी का हटा देना है, एंड then apply कर देते हैं। आप चाहो तो इसके साथ यूनाइट कर सकते हो, अप्लाई कर दीजिए। फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए और फिर इसको सेलेक्ट कीजिए, देन आप इसके डायरेक्शन को फ्लिप कर दीजिए बस, and then unite, then okay. इस तरह से देखिए कितने आराम से हमने इसको एक्सट्रूड कर लिया है। हाइड कर देते हैं sketch को, एंड बटन को प्रेस करते हैं। तो देख लीजिए इस तरह से हमारा ये काम हो रहा है। अभी देखते हैं ये पोर्शन बनाना है हम लोगों को, वन सिक्सटी का ऑफसेट लेना है हम लोगों को। तो मैं चाहता हूँ, तो अब हमें क्या करना होगा, वन सिक्सटी का प्लेन लेना होगा। तो मैं डेटम प्लेन में जाता हूँ, इस प्लेन को हमें सेलेक्ट कर लेना है, इसको फ्लिप कर देना है, या तो यहाँ से भी फ्लिप कर दीजिए, और ये हम ले लेते हैं वन सिक्सटी का, ओके।
बाद में आप sketch में जाइए, इस प्लेन को सेलेक्ट कीजिए, देन ओके कीजिए, देन सर्कल 200, देन आप फिनिश कीजिए। इसको सेलेक्ट करता हूं, एक्सट्रूड करता हूं, इसको आप फ्लिप कीजिए। यहां आपको ज़ीरो रखना है और यहां आपको रखना है अनटिल नेक्स्ट। ये देख लो, यूनाइट कर देता हूं, ओके कर देता हूं। सेलेक्ट करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और आप हाइड कर दीजिए। ये हमारा आधा से ज़्यादा काम हो चुका है। नेक्स्ट क्या है, ज़रा गौर से देखिएगा ये सारी चीज़ें। हमें यहाँ पर एक काउंटर बोर होल लेना है। उससे पहले आप ज़रा इस पीछे वाले को देख लीजिए, यहाँ पर भी हमें क्रिएट करना है। आप देख सकते हो, इधर नहीं दिख रहा बट यहाँ पे आपको पता चलेगा। ये देख लीजिए, हमारा 325 में एक हमें प्लेन लेना चाहिए, 325, और इसको आप फ्लिप कर दीजिए इस साइड में, ओके। फिर आप इसको सेलेक्ट करके sketch कर लेते हैं, एक सर्कल ले लेता हूं। डायमीटर कितना है, 75 का डायमीटर है, एंटर, फिनिश इट। अब आप इसको सेलेक्ट करके एक्सट्रूड कीजिए। यहां पर देख लेते हैं जरा सा, अनटिल नेक्स्ट, यूनाइट, ओके। इसको भी आप हाइड कर सकते हैं, ओके। अगला क्या है, यहाँ पे हम लोगों को काउंटर बोर होल लेना है। ये आप देख सकते हो, बोर डायमीटर हमारा 100 है, bore depth 25, hole depth, hole diameter है 56.2 और होल डेप्थ है 310 का, 310 एम एम। तो चलिए यहाँ से मैं ले लेता हूँ होल। यहाँ आपको लेना है काउंटर बोर और आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी देखिए बिल्कुल छोटा-छोटा आ रहा है। बोर डायमीटर 100, ये आपको 100 डालना चाहिए और ये हमारा 25, इंटर। वन सेकेंड, इसको मैं ज़रा ऐसे कर लेता हूँ। अगला क्या है, ये हमारा कितने का है, 56.2, तो यहाँ पर हम लोगों को 56.2 डालना है, ओके। और वैल्यू डालता हूँ 310 का। टिप एंगल वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए मुझे, तो यहाँ पर आपको ज़ीरो डाल देना चाहिए एंड अप्लाई कर देना चाहिए, एंड then यहाँ से आपको कैंसिल कर देना है। ये आप देख सकते हो।
इतना काम हो चुका है। अब हम एक और होल लेंगे। ये देखिए three into twenty point three, depth इसका फिफ्टीन है, इक्वियस पेस्ट, ठीक है। पीसीडी कितना है हमारा, डेढ़ सौ का। तो आप यहाँ से होल ले सकते हो, सिंपल सा होल लेना है इस बार। डायमीटर मेरा ट्वेंटी पॉइंट थ्री रहेगा, तो यहाँ से हम लोगों को ट्वेंटी पॉइंट थ्री डालना है। एंड then यहाँ पर आपको डेप्थ कितना डालना है, फिफ्टीन का। तो आइए जो डेप्थ है वो फिफ्टीन डाल देते हैं। ओके, और आप यहाँ पे कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एंड then middle mouse. अभी देखिए सबसे पहले इस पॉइंट को सेलेक्ट कीजिए, फिर यहाँ से आपको इस एक्सिस को सेलेक्ट करना है, पॉइंट ऑन कर्व कर देना है। ये हमारा हो गया। अगला यहाँ पर डेढ़ सौ का है, तो यहाँ पर हम लोगों को सेवेंटी फाइव डालना है। एंटर, ओके, एंड then आपको फिनिश कर देना है। यहाँ पर देख सकते हो ट्वेंटी पॉइंट थ्री डायमीटर है और डेप्थ हमारा फिफ्टीन का है। ये हो गया, ओके कर देना है। फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, पैटर्न फीचर, यहाँ से हम लोगों को सर्कुलर में जाना है, या वेक्टर को एक्स एक्सिस ले लीजिए। कॉन्सेंट्रिक की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें यहाँ पर सिर्फ तीन चाहिए और अप्लाई कीजिए। उप्स, गलती हो गई, छः आ गया गलती से, मुझे थ्री टाइप करनी थी। Type here three and then okay. ये देख लीजिए मेरा बॉडी बनके हो गया है पूरी तरह से तैयार। आपको ड्राइंग अगर रीड करना आता है तो solid modeling बनाने में आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। तो रीडिंग जो है वो ठीक करना होगा हम सभी को, चाहे छोटा मॉडल रहे या बड़ा, छोटी ड्राइंग रहे या बड़ी ड्राइंग, ठीक है। तो आपको रीडिंग जो है अच्छे से करनी है, then modelling start करनी है, ठीक। तो चलिए, आप इसमें चाहें तो किसी तरह का मटेरियल डाल सकते हैं या मेटेलिक इफेक्ट और कलर वगैरह जो भी आपको डालना है आप डाल सकते हो, या you can see, otherwise आप कुछ ब्राइट कलर भी ले सकते हो। तो एज पर your choice आप अपने मर्जी से रख लीजिए, ठीक है, ऐसे कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। इसको हम सेव कर देते हैं, एक नया फाइल लेते हैं, पार्ट नंबर टू शाफ्ट, ओके। अब इसको हमें आधा बना के रिवॉल्व करना है। sketch में जाता हूं, प्लेन, ओके। देखिए यहां से हमें शुरुआत कर लेनी है। टोटल लेंथ मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, हमें एक एक करके कैलकुलेट करके लेना पड़ेगा। तो यहाँ से आप प्रोफाइल लीजिए, कंटिन्यूअस ऑटो डायमेंशन को ऑफ कर देता हूँ और ये देखिए हमें एक एक करके लेना है इस तरह से।
शेप बना लेता हूँ। और यहाँ से हम लोगों को इसके बराबर में ले लेना है। वन सेकेंड, इसको यहाँ तक लेना है। मिडिल माउस, मिडिल माउस, इसको आप हॉरिजॉन्टल कर दीजिए। चलिए एक एक करके हम डायमेंशंस डालते हैं इसमें। ये है हमारा 37.5, तो यहाँ पे हम लोगों को 37.5 डिवाइडेड बाय 2 करना होगा। ओके, उसके बाद है 56, मतलब 28 का। ओके, उसके बाद है 87.2, यहाँ से यहाँ तक 87.2 डिवाइडेड बाय 2। उसके बाद देखिए 28.9, उसके बाद है 89.8 और ये हमारा 24। उसके बाद इसका भी सेम ही है 56 का, तो हम यहाँ से इसको पकड़ के कोलिनियर कर देते हैं। बाकी का काम हमारा फिनिश हो चुका है। अभी टोटल लेंथ डाल देते हैं ज़रा, तो हमें कैलकुलेट करना होगा। आप देख सकते हो टोटल लेंथ के लिए 38.2 प्लस 193.8 प्लस 15.1, मतलब यहाँ से यहाँ तक 38.2, 38.2 प्लस 193.1 प्लस 15.1 इंटर। अच्छा, यहाँ पर मैंने कितना डाला है? अच्छा, 1 डाल दिया था ना, 8 चाहिए इधर हम लोगों को। तो 38.3 प्लस 198.8 प्लस 15.1, इस तरह से हमें करना चाहिए। बराबर है, देख लीजिए 38.3, 38.2 चाहिए हम लोगों को यहाँ पे। उसके बाद है 193.8, 193.8, उसके बाद है अभी जाके हमारा एग्जैक्ट हुआ। ओके, आप चाहें डायमेंशंस वगैरह थोड़ा सा अरेंज कर लीजिए ताकि आपको नीट एंड क्लीन दिखाई दे, एंड then finish.
अभी हम इसको सेलेक्ट करके रिवॉल्व कर लेते हैं। यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लीजिए, then okay कर दीजिए। ये काम हो गया। अभी आप इसको हाइड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर अगला स्टेप क्या है, इधर मुझे कट करने हैं, तो आप यहाँ से sketch में जाइए, प्लेन को सेलेक्ट कीजिए और ओके कीजिए। एंड then आपको रेक्टेंगल लेना है इस तरह से, मिडिल माउस। अब उसी तरीके से हमें 38.2 और 193.8 लेना है। तो यहाँ से हम लोगों को 38 पॉइंट, गलती हो गई, यहाँ से लेकर के यहाँ तक लेता हूँ। कितना लेना, 38.2। इधर आपको टाइप करना है 38.2 इंटर, और इधर का हम ले लेंगे 193.8। ओके, नेक्स्ट क्या है सो देखते हैं। ये ऊपर से लेकर 31.1 का है, तो हम लोगों को कैलकुलेट करना होगा। देखिए यहाँ पर हमें एक प्रोजेक्शन लेनी पड़ेगी, तब जाके हम एग्जैक्टली रख सकते हैं उसको। तो यहाँ से हम प्रोजेक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये you can see project curve है, इसको ले लेते हैं, ओके कर देते हैं। यहाँ से यहाँ तक 31.1, 31.1 इंटर, ओके। हालांकि ये ऊपर रहे नीचे रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप चाहें तो इसको और इसको पकड़ के हॉरिजॉन्टली अलाइन कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। आप इसको कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए, then finish कीजिए। और यहाँ से आपको सिमेट्रिक कर देना है और यहाँ से आपको सब्सट्रैक्ट कर देना है, then okay. इसको आप हाइड कर दीजिए। अगला स्टेप क्या है, यहाँ पर दो होल्स लेने हैं हम लोगों को। 12.5 का होल में जाइए, सेलेक्ट करते हैं फेस को, और यहाँ पर हम लोगों को दो पॉइंट लेने हैं मिडिल माउस। अभी मैं इस पॉइंट को सेलेक्ट करूँगा, इस पॉइंट को सेलेक्ट करूँगा और हॉरिजॉन्टली अलाइन कर दूंगा। अभी मैं इस पॉइंट को सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से सेंटर वाला ले लेता हूँ, नहीं तो आपको ये, ये वाला एक्सिस लेना चाहिए और कोलिनियर कर देना चाहिए, ठीक है। देखिए अभी यहाँ से 46.9 mm का है, एक एक करके लीजिए डायमेंशंस। कितना लेना है, 46.9।
ओके, और 100 का है, यहाँ से यहाँ तक का 100 का है। ओके, काम हो गया, फिनिश कर देता हूँ। अगला स्टेप ये है 12.5 डायमीटर यहाँ पर डालना है हम लोगों को। ओके, अनटिल नेक्स्ट। ओके, ये काम हो चुका है। अब यहाँ पर थ्री इंटू फोर्टी फाइव का चैम्फर, यहाँ हम लोगों को 3 डालना है, बाय 45 डिग्री है। ओके, ये रहा हमारा शाफ्ट। अभी आप चाहें तो यहाँ ट्रू शेडिंग में जाके अपने मर्जी का कलर ले सकते हो, या तो यहाँ से आप कोई भी कलर ले लीजिए, ठीक है, नो प्रॉब्लम। ऐसे भी कर सकते हो, ऐसे भी कर सकते हो, अप टू you. Save कर देता हूँ, ठीक है, इसको क्लोज करता हूँ। फिर रिटेनर देखिए, छोटा सा पार्ट है ये हमारा, एक ही झटके में बन जाएगा। न्यू में जाता हूँ, part number 3 retainer, enter. Sketch में जाता हूँ, प्लेन लीजिए, ओके, सर्कल लेता हूँ, मिडिल माउस, यहां से 200 diameter, close it, and then 150 diameter. उसके बाद एक और लेना है यहाँ पे 20.3 का, यहाँ पे मैं ले लेता हूं। उसके बाद एक और है 56 का, मिडिल माउस, मिडिल माउस। अच्छा, मुझे इस सेंटर को सेलेक्ट करना है, इसको एंड then कर दिया। अभी इसको हमें क्या करना है, कंस्ट्रक्शन में लेना है, और इस सर्कल को हम पैटर्न कर देते हैं। फाइनली डन, फिनिश करता हूं। एक्सट्रूजन में जाता हूं, ये हमारा 25 है।
यहाँ से अप्लाई कर दीजिए। ये हमारा रिटेनर हो चुका है। आप अगर चाहें तो इसमें अलग कलर भी डाल सकते हैं। बॉडी, जो भी कलर आपको लेना है ले लीजिए। मल्टीपल कलर्स के चॉइस है हमारे पास। ट्रू शेडिंग करेंगे तो और भी खूबसूरत दिखेगा। इसको सेव कर देते हैं। यहाँ पे एक मैं नया फाइल ले लेता हूँ, पार्ट नंबर फोर आर्म, इंटर। यहाँ से sketch में जाना है, टॉप प्लेन, then okay. यहाँ पर हम लोगों को सर्कल्स लेने हैं चार, रेडियस 28.15 और इसका डायमीटर देखिए 112.5। तो पहले डायमीटर ले लेते हैं 112.5, एक दो तीन चार, मिडिल माउस, ठीक है। अभी इसको पकड़ेंगे वन सेकेंड, इस सेंटर को पकड़ेंगे और एक्स एक्सिस को पकड़ेंगे, पॉइंट ऑन कर्व। अब यहाँ से रेडियस 28.15 लेना है, तो आपको ज़रा केयरफुल रह के इसमें डायमेंशंस डालनी होगी। रेडियस चाहिए दोनों में, ये आप देख सकते हो, इसमें तो डायमीटर ही दिया गया है, ठीक है, डायमीटर ले लेते हैं। चलिए, ये टोटल 43.8, 43.8, यहाँ पे हम लोगों को 43.8 डालना है और दूसरा 87.5, 87.5 इंटर। यहाँ पे जाना है डायमीटर 112.5 बाहर वाले का 112.5 इंटर और रेडियस 28.15, तो यहाँ से आपको रेडियस ले लेना है 28.15 इंटर। दोनों के बीच का डिस्टेंस 300, सेंटर टू सेंटर 300। और अगला स्टेप, यहाँ पे हमें कीवे बनानी है, ठीक। तो चलिए फिर एक रेक्टेंगल ले लेते हैं इस तरह से, मिडिल माउस। यहाँ आपको मेक सिमेट्रिक कर देना है, select this line, this line और एक्स एक्सिस, क्लोज it. देखिए यहाँ से 35.85 लेना है, 35.85, 38 Thirty five, thirty five point eight five, thirty five point eight five enter. और बाद में ये हमारा 12.6 का है, यहाँ से 12.6 enter and then close it. T for trim कर दो, इस तरह से आप ट्रिम कर सकते हैं। काम हो गया हमारा। अब अगला क्या है, इन दोनों के साइड में लाइन ले लेना है टेंजेंट टेंजेंट में, तो यहाँ से यहाँ तक का एक लाइन ले लेना है, देन यहाँ से यहाँ तक का लाइन ले लेना है। अच्छा देखिए यहाँ पर अगर ये कोइंसिडेंट नहीं है तो आपको ये कोइंसिडेंट करना चाहिए। बात हमारा फिनिश हो गया, फिनिश कर देते हैं यहाँ से। अभी हमें एक्सट्रूजन करनी है, ठीक है। तो एक्सट्रूजन जो है हमें यहाँ से पता चलेगा। ये देखिए 62.5 दोनों का, तो यहाँ से ले लेता हूँ और यहाँ से ले लिया 62.5 डिवाइडेड बाय 2, और इसको आप सिमेट्रिक कर दीजिए। देन यहाँ से अप्लाई, फिर ये हमारा 25 है मतलब 12.5, यहाँ से आपको 12.5 लेना है, वन सेकेंड, और बाद में आप इसको सिमेट्रिक कर दीजिए और यहाँ से आप ओके कर दीजिए। यूनाइट करना चाहते हैं कर सकते हैं, ओके। इसको आप हाइड कर सकते हो या यू कैन सी, जैसा भी आपको कलर चाहिए आप ले सकते हैं। इसको सॉलिड, यहाँ से एडिट डिस्प्ले एंड देन यहाँ से आपको ले लेना है, जो भी कलर चाहिए आप ले सकते हैं। देन ओके, देन ओके, और ये लिया मैंने व्यू एंड ट्रू शेडिंग, ये कुछ इस तरह से दिखने वाला है, ठीक है। पर्सपेक्टिव वगैरह ऑफ चाहे तो कर सकते हैं। ये देखो नॉर्मल आर्म बन गया, आप इसको सेव कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से भी आप कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। ओके, इसको क्लोज कर देते हैं। अभी देखते हैं प्लेट को बनाने के लिए, इसको देखते हैं। ये हमारा एक इलिप्टिकल है शेप, देख सकते हो। नया फाइल लेता हूं मैं, ये हम लेंगे इस बार पार्ट नंबर, ये हमारा कौन सा था, पार्ट नंबर 4 था शायद ना, ये हमारा पार्ट नंबर 4 था। अभी मैं 5 लेने वाला हूँ। यहाँ से आप 5 लीजिए प्लेट, देन इंटर। sketch में जाता हूँ, ओके। सी यहाँ पर हमें एक इलिप्स की ज़रूरत है, कुछ इस तरह से, एंड देन ओके।
अब हमें पूरा डायमेंशन डालना है 102.5 यहाँ से यहाँ तक आप ले सकते हो 102.5 इंटर, एंड then ये हमारा 96.9, मतलब यहाँ से यहाँ तक 96.9। ओके, हो गया काम। अच्छा, ये भी रोटेट होने के लिए एक्चुअली ये नहीं हो रहा अभी रोटेट, है ना, तो ये फिक्स है हमारा, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ओके, इस साइड से हमें एक सर्कल ले लेनी है, मिडिल माउस, इसको पकड़ लेता हूँ मैं और इसके साथ फिर आप इसको कर देते हैं मिरर। डायमीटर कितना है 12.5, आप यहाँ से 12.5 ले सकते हो। और बीच में देखिए 100 है, तो, तो एक साइड का हम 50 ले लेते हैं एंड then close it. ये हमारा हो चुका है, then okay. अब इसको एक्सट्रूड कर लेते हैं। थिकनेस कितनी है 6 एम एम की, मैं 3 लेता हूँ एक साइड और इसको हम सिमेट्रिक कर देते हैं, then okay. और यहाँ पे आपको कर लेना है हाइड एंड then what, अब आप इसको सेलेक्ट कीजिए, यानी इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ से आपको कलर ले लेना है, जो भी कलर आपको अच्छा लगता है लीजिए एंड then okay कीजिए। यहाँ से आपको व्यू में जाना है, true shading, and here you can see. अब आप इसको सेव कर लीजिए। ये हमारा पांचवा पार्ट बनके हो गया है तैयार, ठीक है। यहाँ से भी एक बार आप कंफर्म कर लीजिए, इसको क्लोज कर देते हैं। फिर हमारा है छठा पार्ट नट। तो चलिए फिर मैं एक नया फाइल लेता हूँ, part number 6 nut, enter, sketch में जाता हूँ, प्लेन लिया, ओके किया। यहाँ से आपको हेक्सागन ले लेना है इस तरह से, मिडिल माउस क्लोज, इसको हॉरिजॉन्टल कर देते हैं। देन अगला स्टेप क्या है 69 टोटल, तो आपको यहाँ से 69 लेना है टोटल। ओके, क्लोज कर देते हैं। उसके बाद आप यहाँ से क्या कर सकते हो देख लीजिए, 37 है diameter, 37 enter, middle mouse, middle mouse and then finish it.
अगला स्टेप क्या है, ये देखिए 25 का, तो आप यहाँ से 25 टाइप कर सकते हैं, देन ओके कर सकते हैं। इसको हाइड कर देता हूँ, ओके। नाउ सी यहाँ पर देखिए आर्क जैसा कुछ है, बट रेडियस हमें दिया नहीं है, ठीक है। तो कैसे लिया जाए पता नहीं, तो अभी मैं आपको एक आइडिया बताता हूँ। sketch लेता हूँ, इस फेस को सेलेक्ट करके एक सर्कल ले लेते हैं और ये सर्कल जो रहेगा इसके टेंजेंट में रहेगा बस। नेक्स्ट स्टेप है sketch में जाइए और इस प्लेन को लीजिए, क्योंकि मुझे वन सेकेंड ये गलत फेस सेलेक्ट कर लिया, हमें इस फेस को ले लेना है। इधर से हमें तीन फेस दिखना चाहिए, गल, गलत हो गया, वन सेकेंड में फिर से लेता हूँ। sketch, इसको लिया एंड then okay किया, इस साइड से हमारा तीन फेस दिखेगा। अगला क्या है, सो देखिए मैं इस सर्कल को प्रोजेक्ट करता हूँ, यहाँ से आप प्रोजेक्ट कर लीजिए एंड then okay कर दीजिए। एक लाइन आपको नज़र आएगा, राइट क्लिक करके ओरिएंट व्यू टू sketch कर देते हैं एंड then आप आर्क ले सकते हो, इसको सेलेक्ट करेंगे और इसको सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से। मुझे पता नहीं कितना लेंथ है, बस आप इसको जो है इसके साथ टेंजेंट कर लो, हो गया काम हमारा। अभी आप यहाँ से इस तरह का प्रोफाइल ले लीजिए, मिडिल माउस मिडिल माउस, और इस लाइन को आप कंस्ट्रक्शन में कन्वर्ट कर दीजिए and then okay finish it. अब आपको क्या करना है, इसको रिवॉल्व करना है, वेक्टर देन इस तरह से, और यहाँ से आपको सब्सट्रैक्ट एंड देन ओके. अब आप इसको और इसको दोनों को हाइड कर सकते हैं आराम से। ये देखिए हमारे पास रेडियस नहीं दिया हुआ है, इसलिए हमने इस मेथड को यूज़ किया, अगर रहता तो हम दूसरा मेथड यूज़ करते थे, ठीक है। तो चलिए फिर यहाँ से भी हमें कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से बॉडी को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से जाता हूँ और मैं इस बार इस कलर को ले लेता हूँ, देन ओके. देन यहाँ से व्यू में जाके ट्रू शेडिंग कर देते हैं। पर्सपेक्टिव अगर नहीं चाहिए तो यहाँ से ऑफ कर सकते हैं। ये देख लो हमारा काम हो चुका। इसको भी आप सेव कर लीजिए, it's looking nice and then save it. चलिए आखिरी पार्ट बच गया है, ये हमारा स्क्रू है छोटा सा, ठीक है। सेव कर लेते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं। एक नया फाइल लेता हूं, ये हमारा पार्ट नंबर होगा सेवन, स्क्रू, देन इंटर. sketch में जाता हूं, इस प्लेन को सेलेक्ट करता हूं, देन ओके.
अब देखिए यहाँ से हमें टोटल सबसे पहला काम तो हम एक रेडियस सर्कल ले लेते हैं, नो प्रॉब्लम। यहाँ से कुछ इस तरह से वन सेकंड में सेंटर वाला लेता हूँ, ज़्यादा बेहतर रहेगा। मिडिल माउस, और इसको पकड़ेंगे, इसको पकड़ेंगे वर्टिकली अलाइन, इसको पकड़ेंगे इसके साथ हॉरिजॉन्टली अलाइन। रेडियस हमारा है पंद्रह का, तो आपको यहाँ पर पंद्रह डालना चाहिए, fifteen one five enter. Next क्या है, यहाँ से आपको एक प्रोफाइल ड्रॉ करनी है इस तरह से, ओके, इस तरह से। एंड then what, आपको यहाँ से यहाँ तक टच कर देनी है, and then middle mouse, middle mouse, okay. अभी देखते हैं ये हमारा बीस है, यहाँ पर आपको दस लेना है, इंटर। एंड ये हमारा थर्टी एट का है, तो यहाँ से आपको थर्टी एट लेना है, ठीक है, ये हो गया। बस अभी हम इसको करेंगे फिनिश और रिवॉल्व करेंगे। वेक्टर मेरा यही रहेगा, एंड then okay. अगला स्टेप क्या है, इसको हाइड कर देते हैं पहले। यहाँ पे कटआउट क्रिएट करना है, तो आप कोई भी प्लेन ले लो। यहाँ से सेंटर रेक्टेंगल का हम इस्तेमाल करेंगे, middle mouse, make symmetric, okay. Width कितना है फोर, और यहाँ से थ्री, यहाँ से आपको ले लेना है फोर और यहाँ हमें थ्री लेना है, then close it, finish it. अब आप इसको एक्सट्रूड करेंगे और मटेरियल को रिमूव करेंगे। यहाँ से आप सिमेट्रिक कर सकते हैं, मटेरियल को सब्सट्रैक्ट कीजिए, देन अप्लाई, इसको हाइड कर देते हैं। यहाँ पर थ्री इंटू थ्री का चैम्फर आप यहाँ से ले सकते हो, थ्री इंटू फोर्टी फाइव भी ले सकते हो, नहीं तो थ्री इंटू थ्री भी ले सकते हो। ये देख लो, यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है या फिर रेडीमेड मटेरियल डालनी है तो आप ले सकते हैं इस तरह से। बट यहाँ पर ये दिखेगा नहीं, क्योंकि जब मैं assembly में जाता हूँ तो ये वाला इफेक्ट जो है वो हट जाता है, ठीक है। तो ये इसी में दिखेगा आपका, नहीं तो आप कलर डालोगे तो आपको assembly में भी नज़र आएगा और पार्ट में भी नज़र आएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं बॉडी ले लेता हूँ और इसमें जाता हूँ। अगर आपको यहाँ से कोई कलर चूज़ करना है तो चूज़ कर लीजिए। ये आपको जो है assembly में भी नज़र आएगा और यहाँ पर भी नज़र आएगा, ठीक है। तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर मैं इसको ऑफ कर देता हूँ तो भी आपको ये दिखेगा, ठीक है। यहाँ से आपको कुछ भी नहीं चाहिए, बाद में मैं सेव कर लेता हूँ इस, और इस सेशन में हम इस assembly को पूरा करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करेंगे। एक नया फाइल लेते हैं। सबसे पहला काम तो हमें assembly में जाना है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको फाइनल assembly टाइप कर देनी है, ठीक है।
ओके ओके। अगला स्टेप क्या है, यहाँ से आपको ओपन करना है और देखिए यहाँ पर हमने बॉडीज वॉडीज सब कुछ बना के रख लिया है, ठीक है। ये रहेगा body and then okay. Okay करने के बाद कुछ इस तरह से हमारे पार्ट्स दिख रहे हैं। आप चाहो तो इसको कंस्ट्रेंट में जाके, पहला पार्ट है इसलिए हमें फिक्स करना चाहिए, एंड then okay कर देते हैं। मैंने जैसा बताया था कि आपको शो एंड हाइड में जाके यहाँ पर जो भी अनवांटेड चीज़ें हैं आप उसको हाइड कर सकते हो। तो यहाँ से मैं sketch को भी हाइड करने वाला हूँ, डेटम्स को भी हाइड करने वाला हूँ और ओके कर देता हूँ, क्लोज कर दिया। याद रखिए मैंने इसमें अपीयरेंस डाला था इसलिए assembly में आपको अपीयरेंस दिखने वाला नहीं है। आपको अगर यहाँ पर अपीयरेंस चाहिए तो अलग से अपीयरेंस आपको डालना पड़ेगा। अगर आपने कलर्स डाला है तो कलर यहाँ पर आपको नजर आएगा, ठीक है। ये हमारा पहला पार्ट आ चुका है। अभी दूसरा पार्ट हम क्या लेंगे सो देखते हैं। दूसरा पार्ट हम लेंगे shaft, add component, open shaft. देखिए यहाँ से आपको मूव में जाना है और इसको ज़रा इधर ले लीजिए और बाद में आप इसको रोटेट कर लीजिए एंड then okay कर लीजिए। अभी जो भी sketch वगैरह है सबको हाइड कर लीजिए। ये क्यों आ रहा है तो पता नहीं, आपके इसमें नहीं आएगा शायद, है ना। तो मैं यहाँ से डेटम वेटम भी हाइड कर देता हूँ, हमें नहीं चाहिए कोऑर्डिनेट वगैरह सिस्टम पूरा, और डेटम्स को भी हाइड कर देता हूँ। अभी यहाँ से मैं assembly कंस्ट्रेंट में जाता हूँ, देखेंगे तो यहाँ पर ज़रा गौर से देखिएगा तो मुझे इस फेस को इसके साथ टच करनी है, तो आप कॉन्सेंट्रिक डायरेक्ट ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं, या तो इसको भी ले लेंगे तो भी चलेगा, ठीक है। ज़रा जूम कीजिए और ये देख लो हमारा काम हो चुका है। Okay, perfectly done, then okay कर देते हैं इसको। अब इसके ऊपर हमें रिटेनर डालना है, ठीक। तो यहाँ से आपको रिटेनर ले लेना है, ये हमारा है रिटेनर। देन यहाँ से आपको मूव कर लेना चाहिए एंड then यहाँ आपको ऐसे कर लेना है एंड then okay. यहाँ पर देखिए मैंने कलर डाला था इसलिए आपको यहाँ पर कलर दिख रहा है। ये सब में मैंने अपीयरेंस डाला था तो ये यहाँ पर नहीं दिख रहा है। अगर आप इसमें कलर डालते तो यहाँ पर आपको कलर दिखता, ठीक। तो यहाँ पर मैं इसको sketch को भी हाइड करता हूँ, डेटम्स को भी हाइड करता हूँ। अभी देखिए हमें अगला काम क्या करना है, assembly कंस्ट्रेंट में जाता हूँ, इसको और इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, अप्लाई। अभी देखिएगा थोड़ा सा तो हमें ये देखो अजीब सा दिख रहा है, इसका जो पॉइंट वो दिख ही नहीं रहा है, मतलब बॉडी का होल नहीं दिख रहा था। आपको सेलेक्ट करके ज़रा रोटेट ले लेना है यहाँ से मैं थोड़ा सा आधा पोर्शन इसका और आधा पोर्शन इसका दिख जाए तो मेरा काम बन जाएगा। यहाँ से फिर से मैं कॉन्सेंट्रिक ले लेता हूँ और इसको और इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए परफेक्ट हो चुका है। यस, अब यहाँ हमें स्क्रूज डालना है, ये आप देख सकते हो। ओपन करूंगा, स्क्रू नंबर वन डालना है। स्क्रू नंबर टू जो मैंने बनाया है, वन सेकेंड, यहाँ के लिए बनाया है, तो फिलहाल तो अभी उसमें हम प्लेट नहीं डाले हैं। अभी आप ओपन में जाइए और मुझे स्क्रू नंबर वन ले लेना है। आप यहाँ से ज़रा मूव करके साइड में लीजिए और इसको आप चाहो तो रोटेट कर सकते हो एंड then okay कर दीजिए। अब इसके लिए भी हमें फिर से इसको शो हाइड कर लेना चाहिए, ठीक है। डेटम्स की हमें ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप ले सकते हो फिर से कॉन्सेंट्रिक, और मैं इस एज को और इस एज को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देख लीजिए काम हो गया। ओके, अभी मैं इस स्क्रू को पैटर्न करने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारा पैटर्न कंपोनेंट का टूल है, ले सकते हैं। अभी आपको कंपोनेंट को सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको सर्कुलर लेना है। फिर वेक्टर, वेक्टर में मैं इसको ले लेता हूँ और पॉइंट जो है हमारा यहाँ पर क्लिक करेंगे और इन्फर्ड ले लेता हूँ और इस बार मैं सेंटर वाला क्लिक कर देता हूँ, then okay कर दीजिए। यहाँ पर हमें सिर्फ तीन चाहिए, तीन, और एंगल जो रहेगा वो 120 डिग्री रहेगा। ओके, then आपको यहाँ से ओके कर देना है। अब देखिए यहाँ पर डेटम वेटम आ गया है तो आप इसको हाइड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कंस्ट्रेंट्स को भी हाइड कर देता हूँ, डेटम्स को भी हाइड कर देता हूँ, स्केचेस को भी हाइड कर देता हूँ, देन क्लोज इट. ये देखिए कितना कमाल का दिख रहा है, हमारा काम होता चला जा रहा है, ठीक है। अच्छा, अभी मैं ज़रा सा आर्म ले लेता हूँ और जैसे कि आपको पता है कि आर्म में एक की वे दिया हुआ है और उस की में एक हमारा पिन बैठने वाला था, बट यहाँ पर नहीं दिया है, तो आप बना लेना, ठीक है। तो यहाँ से हमें आर्म को ले लेना है और हम इसको ज़रा मूव कर लेते हैं एंड then आप इसको सेलेक्ट कीजिए ऐसा और इसको ज़रा रोटेट कीजिए ऐसा एंड then okay. फिर से मैं यहाँ से शो हाइड में जाता हूँ, sketch को एंड डेटम्स को हाइड कर देता हूँ, देन क्लोज कर देता हूँ। assembly कंस्ट्रेंट में गया, कॉन्सेंट्रिक हमारा इसमें तो बहुत ज़्यादा यूज़ हो गया, ठीक है, तो नथिंग टू वरी, आप इसको भी ले सकते हो, नो प्रॉब्लम। अभी देखिए मैं किसकी बात कर रहा था, यहाँ पर एक कट होता, यानी इस आर्म को और इस शाफ्ट को पकड़ने के लिए हमें यहाँ पर इसमें एक स्लॉट बनानी पड़ेगी और उस स्लॉट में हमें एक की डालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर नहीं है बट आप बना लेना, ठीक है, इसी साइज़ का होगा। ओके, फिलहाल तो यहाँ नहीं है इसलिए मैं इसको ऐसा ही छोड़ रहा हूँ, लेकिन ऐसे ये काम नहीं करेगा। शाफ्ट घुमाना, घुमाने के लिए यहाँ पर कटआउट क्रिएट करना ही पड़ेगा, ठीक है।
अभी मैं यहाँ पर एक नट ले लेता हूँ, या तो अगर इसमें आपको एडिटिंग करनी है तो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं इसमें करके बताता हूँ आपको, देखिए कैसे करना है। सो तो हम लोगों को इस पार्ट को ज़रा ओपन कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर है हमारा मेक वर्क पार्ट, इस पर क्लिक करेंगे तो मेक वर्क पार्ट में जाने के बाद देखिए ये मेरा पार्ट यानी शाफ्ट जो है अभी एक्टिव हो गया है, बाकी का सब एक्टिव नहीं है, है ना। तो आप इसमें किसी भी तरह से एडिटिंग कर सकते हो। जैसे कि मैं sketch में जाता हूँ, इस पे सिलेक्शन किया एंड then okay किया। आपको यहाँ पर जो भी लगता है आप कर सकते हो। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे इसको प्रोजेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से आपको प्रोजेक्ट कर लेना है। अगर दिक्कत आ रही है तो आप इस फेस को भी प्रोजेक्ट कर सकते हो, नहीं तो आप इस इसको भी प्रोजेक्ट कर सकते हो। नहीं तो मैं यहाँ पर एक सर्कल भी ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ इसके बराबर हमारा 56 का है, 56 इंटर, ओके। कोइंसिडेंट हो गया है इसलिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और मैं यहाँ से ऐसा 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 करके एक प्रोफाइल ले लेता हूँ, ठीक है। इसके बराबर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, then middle mouse, middle mouse. आप चाहें तो डायमेंशन डाल सकते हैं, नहीं तो पहले तो हम लोगों को सिमेट्रिक करना चाहिए। इस लाइन को पकड़ेंगे, इस लाइन को पकड़ेंगे और एक्स एक्सिस को पकड़ेंगे, ठीक है। ये गायब हो रहा है हमारा, तो हमें ज़रा सा केयरफुल रहना है। इस पॉइंट को ले लेता हूँ, फिर इस पॉइंट को ले लेता हूँ और इस एक्सिस को ले लेता हूँ, ठीक है। चलिए नो प्रॉब्लम। अभी हम लोगों को इसका डायमेंशन कितना डालना है, वन सेकेंड, हमें इसका जो डायमेंशन लेना है वो हमें चेक करना पड़ेगा कितना है, 12.6 का। तो आपको 12.6 डालना है यहाँ पे, ओके ठीक है। और ये अंदर कितना है बाहर कितना है वी कैन डिसाइड. और यहाँ से हम लोगों को यहाँ तक एक डायमेंशन डालनी होगी। इसको क्लोज कर देता हूँ। ये हम कितना का ले लेते हैं, तो चलिए यहाँ से मैं 20 22 का ले लेता हूँ, 22 का, ओके एंड क्लोज इट. अभी आप टी फोर ट्रिम कर सकते हो, ये हटा दीजिए, ये हटा दीजिए और ये भी हटा दीजिए, ठीक है, एंड then finish it. अब जो भी है यहाँ से आपको यहाँ तक टोटल कट करना है, आप एक्सट्रूजन ले सकते हैं। तो यहाँ से हम लोगों को इस रीजन को सेलेक्ट कर लेना है और हमें ऑपोजिट डायरेक्शन में चले जाना है। अभी देखते हैं इसका टोटल लेंथ हमने कितना लिया था, याद है क्या? ये देखिए 89.8 का है, तो यहाँ पे हम लोगों को 89.8 इंटर 89.8 या 89.9, ओके 88.9 है, सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, देन अप्लाई कर लेते हैं, यहाँ से कैंसिल करते हैं। तो ये देखिए मेरा एक की वे बन चुका है। अभी आप इस sketch को हाइड कर सकते हो, ठीक है, और इसको कंट्रोल एस प्रेस कर दीजिए। अब जाके हम लोगों को assembly को मेक वर्क पार्ट करना होगा, तो हम लोगों को यहाँ पर जाना है assembly नेविगेटर में, और ये है मेरा फाइनल assembly. आप इस पर राइट क्लिक करके मेक वर्क पार्ट कर दीजिए। तो देख लीजिए हमने ऑन द स्पॉट यहाँ पर एक कटआउट बना लिया है। अभी एक चीज़ और हमें करना होगा, क्या यहाँ का डिस्टेंस हमें मेज़र कर लेना है। ये तो हमें पता है 12.6 का है, आप देख सकते हो किधर गया 12, हाँ यस 12.6 का है, बट यहाँ का हमें नहीं पता है। तो आपको यहाँ जाना है एनालिसिस में, सिंपल डिस्टेंस, ये मैंने पहले ही बड़ी डिटेल में पढ़ा दिया है, ठीक है। Select this face and this face, ये देखिए 13.85 लिया गया है, ओके। तो हम लोगों को एक की बनानी होगी इसके लिए, ठीक है। तो दरअसल हम यहीं पर भी बना सकते हैं एक नया पार्ट, है ना। अगर आप जाइएगा तो ये देखिए क्रिएट न्यू वगैरह वगैरह है। तो ये जो चीज़ है आपको मैं बाद में बताने वाला हूँ। टॉप डाउन assembly जब हम लोग पढ़ेंगे तब मैं इस मेथड के बारे में बात करूँगा कि बाबा assembly में ही आप किस तरह से पार्ट्स को बना सकते हो और उसमें असेंबल कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल जो है आप क्या कीजिए, एक नया फाइल लीजिए और यहाँ पे 13 पॉइंट कितना लिए थे हम लोगों ने, तो उसके 13 पॉइंट कितना था हमारा, चेक कर लेते हैं ज़रा फिर से। तो इस तरह से हम लोगों को ये देखिए 13.85 बाय 12.6 mm का एक मुझे ब्लॉक बनाना है रेक्टेंगुलर, और इसमें जाके असेंबल करना है, ठीक है। तो खैर वो आप कर लेना, मैं यहाँ पर अभी तो नहीं करने वाला हूँ। और डायरेक्ट आप यहाँ पर ऐड कंपोनेंट्स में जाइए और मैं नट ले लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा नट है, आप इसको ओपन कीजिए और मैं मूव कर लेता हूँ यहाँ से और इसको रोटेट कर लूँगा एंड then okay कर दूँगा। यहाँ से आप शो हाइड में जाते हैं, sketch को हाइड करेंगे, कोऑर्डिनेट को हाइड करेंगे, ओके। और बाद में आपको assembly कंस्ट्रेंट में जाना है, कॉन्सेंट्रिक लेना है। मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट करता हूँ और बाद में आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। तो ये भी देख लीजिए हमारा फिट हो चुका है एंड देन ओके कर लीजिए। इस तरह से हो गया है। अभी मैं यहाँ पर प्लेट इंसर्ट करने वाला हूँ, सही जगह पर उसको फिट करूँगा। ये लेता हूँ और दिस इज़ आवर प्लेट. देखिए सही जगह पर तो गया है, बट इसको हम मुझे मूव करके प्रॉपरली फिर से असेंबल करना होगा। और यहाँ पर जो भी sketch है आप उसको मैनुअली भी या तो ऑटोमेटिकली आप हाइड शो कर सकते हो, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या है, यहाँ से assembly कंस्टेंट, इसमें तो हमने ज़्यादातर कॉन्सेंट्रिक का ही इस्तेमाल किया है, तो आपको यहाँ से इस एज को और इस एज को सेलेक्ट कर लेना है, then apply and then cancel कर देता हूँ। थोड़ा सा मैं इसको रोटेट कर लूँगा और इस तरह से मैं ज़रा सा रोटेट करता हूँ, ज़्यादा नहीं, बस इतना काफ़ी है हमारे लिए। और मैं फिर से यहाँ पर इसको सेलेक्ट करता हूँ और फिर हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये देख लीजिए फिट बैठ गया। अच्छा, इसके जो स्क्रू हैं वो ड्राइंग में नहीं दिया है, बट हमने बना लिया है, ओके। अब यहाँ हम लोगों को स्क्रू नंबर टू को इंसर्ट कर लेना है। ये मैंने बनाया हुआ है, आपको मैंने नहीं बताया था, बट ये आप बना सकते हो खुद भी। जैसे मैंने स्क्रू वन बनाया था वैसे ही है। और मुझे ये दो चाहिए तो आप दो भी ले सकते हो। ये आप देख सकते हैं दो मैंने ले लिया, ठीक है, ओके कर देता हूँ। और यहाँ से आपको शो हाइड कर लेना है, यहाँ से स्केचेस को और डेटम्स को, और यहाँ पे आपको क्या कर लेना है कॉन्सेंट्रिक, और बाद में आप इसको पकड़ेंगे, इसको भी पकड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड then हम इसके साथ टच कर देते हैं एंड then apply, ठीक। उसके बाद फिर से हम वही करेंगे, ये लिया और यहाँ से ये ले लेता हूँ एंड then okay कर देते हैं। And that's all about it. अगर आप इसमें किसी तरह का कोई कलर्स डालना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप डाल सकते हो। इसको सेलेक्ट कीजिए पहले बॉडी एंड then यहाँ पर जाइए और आपको जो कलर पसंद हो यहाँ से आप वो कलर ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। And then okay, then okay, ये हमारा हो गया है बस, बाकी और कुछ दिक्कत नहीं है इसमें। अच्छा, अब यहाँ पर जाता हूँ व्यू में और ट्रू शेडिंग में ऑन कर देता हूँ। तो ये देख लीजिए हमारा एक बटरफ्लाई वाल्व assembly कंप्लीटली बनके तैयार हो चुका है, ठीक है। दो चीज़ें इसमें नहीं दी गई थी, एक तो ये की हमारा नहीं दिया था और ये छोटा वाला स्क्रू नहीं दिया था, ये मैंने अपने से बनाया है। अब देखिए इसमें क्या है, अगर मैं इस पार्ट को रोटेट करता हूँ तो हमारा प्लेट ऑटोमेटिकली रोटेट होगा, आप देख सकते हो। अच्छा, ये हमारा ज़रा फेल हो रहा है तो हमें ज़रा ध्यान से, अब मुझे यहाँ शाफ्ट को ही डायरेक्ट लेना पड़ेगा क्योंकि मैंने यहाँ की नहीं डाला है ना, इस वजह से। तो ये हम लोगों को ज़रा रोटेट करके देखना चाहिए कि सही से काम कर रहा है कि नहीं। एक्चुअली ये ऐसा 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 होते रहता है बटरफ्लाई जैसा, तो इसीलिए इसका नाम जो है वो बटरफ्लाई वॉल्व है। ये पूरी तरह से 360 डिग्री रोटेट हो भी नहीं सकता, ठीक है। तो ये ऐसा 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 करता रहता है ये, है ना। तो ये सब के बारे में भी हम बात करेंगे बट, अ, मोशन में, ठीक है। तो लास्ट का जो टॉपिक होगा हम लोगों का वो है मोशन, तो उसमें मैं आपको मोशन डालना बताऊंगा किसी भी ऑब्जेक्ट में, ठीक है।
ओके, मिलेंगे फिर अगले सेशन में। Thank you for this session, thanks for joining DigitalCADD Solutions. Bye bye, good day and take care.